हमारे S T N की ख़ास मुलाकात की विशेष प्रस्तुति में आज हमारे साथ chief fire officer Rakesh ji Vyas हैं। आज राकेश जी व्यास को हमने स्टूडियो में इसलिए आमंत्रित किया कि राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा दिवस चौदह अप्रैल से मनाया जाता है। इसके मनाने के पीछे एक मुख्य जो उद्देश्य ये है, देश की स्वतंत्रता से पहले मुंबई में एक मालवाहक जहाज में अग्निकांड हो गया था। उसमें अग्निशमन बेड़े के हजारों जो बेड़े में शामिल व्यक्ति थे उनमें से कुछ शहीद हो गए थे। उनकी याद में अग्निशमन सेवा सप्ताह हर साल मनाया जाता है। ये पूरे देश में मनाया जाता है। कोटा में भी इसकी क्या तैयारियां रहेगी, आज इसमें हम विशेष रूप से बात करेंगे chief fire officer Rakesh Vyas ji से। राकेश जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Rakesh ji, राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा सप्ताह ये पूरे देश में मनाया जाता है, तो इसके पीछे अग्निशमन दल की क्या भूमिका रहती है, क्यों मनाया जाता है और इसके पीछे क्या कारण रहा होगा?
देखो, सन उन्नीस सौ चौवालीस में बॉम्बे के डकयार्ड में एक स्टीफन नाम का जहाज़ था जिसमें सेना का गोला बारूद भरा हुआ था।
जी
उसमें अचानक भीषण आग आग लगी।
जी
इतनी अग्नि दुर्घटना इतनी बड़ी थी कि आसपास के काफ़ी बड़े क्षेत्र को उसने प्रभावित किया और आग बुझाते बुझाते हमारे छियासठ फायर फाइटर और फायर ऑफिसर आग बुझाते हुए शहीद हो गए और सैकड़ों लोग उसमें उनमें उन उसमें उसकी मृत्यु हो गई।
जी
और आसपास के काफ़ी बड़े क्षेत्र में बॉम्बे के जो बंदरगाह के आसपास है वो उससे प्रभावित हुआ।
जी
जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत आज़ाद हुआ, भारत सरकार अस्तित्व में आए, उसके बाद भारत सरकार ने इसको राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस घोषित किया चौदह अप्रैल को, और चौदह से बीस अप्रैल को राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा सुरक्षा सप्ताह, और सभी स्टेट जो है राजस्थान पूरे इंडिया की, उनमें ये डायरेक्शन पास ऑन किए कि चौदह से बीस अप्रैल को अग्निशमन सेवा सुरक्षा सप्ताह मनाया जाए और सभी आमजन को ये जागरूकता अभियान चलाया जाए, सभी को अग्निशमन के संबंध में जागरूक करें ताकि कोई इतनी बड़ी अग्नि दुर्घटना ना हो।
जी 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 राकेश जी, Kota अग्निशमन दल है, आप उसके प्रमुख हैं, तो जो चौदह अप्रैल से बीस अप्रैल तक इसका सप्ताह चलेगा, तो इस सप्ताह में आपके द्वारा, मतलब आपके विभाग विभाग द्वारा क्या आयोजन किए जाएंगे?
देखिए, चौदह अप्रैल को हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हम जो शहीद हुए हमारे अग्निशमन कर्मियों, उनको चौदह अप्रैल को श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया जाता है।
जी।
इस बार भी किया जाएगा। श्रद्धांजलि सभा में सभी जो हमारे उच्च अधिकारी हैं, आयुक्त महोदय नगर निगम कोटा उत्तर और दक्षिण के उपस्थित रहेंगे।
जी।
उसके बड़ा बाद में इन्हीं अतिथियों द्वारा अग्निशमन वाहनों की एक रैली निकाली जाएगी, जो पूरे शहर में, नगर पूरे कोटा शहर में वो रैली एक संदेश देगी अग्निशमन जागरूकता के संबंध में। बैनर और पोस्टर लगा के हम और सबको माइक के जरिए सबको हम ये जागरूकता अभियान देते हैं और एक संदेश देते हुए पूरे शहर से रैली निकाली जाएगी। पंद्रह तारीख, सोलह, सत्रह और अट्ठारह और उन्नीस, पाँच दिवस को हम शहर के विभिन्न संस्थान जैसे रिहायशी हो, व्यावसायिक हो, मॉल हो, हॉस्पिटल है, ग्रामीण क्षेत्र है, कोई ग्रामीण एरिया है, कंजस्टेड एरियाज हैं, भीड़ भाड़ वाले क्षेत्र हैं, वहाँ पर हम जाके आ, हमारी जो फायर की टीम है वो जाके उनको लेक्चर और डेमोस्ट्रेशन के माध्यम से और उनको अग्निशमन उपकरणों के बारे में जानकारी देंगे।
जी।
जहाँ अग्निशमन उपकरण नहीं है और अग्नि दुर्घटना हो गई है, अग्निशमन वाहन पहुंचने से पहले उनको क्या एक्शन लेना है, कैसे उसको आग को बुझाना है, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्ट डिस्कनेक्ट करना या रेत से बुझाना या क्या किस किस नंबर पे उनको सूचना देनी है, ताकि जल्द से जल्द अग्नि दुर्घटना पर हमारी टीम पहुंच सके और त्वरित गति से आग को बुझाया जा सके।
जी।
बीस तारीख को हमारा समापन समारोह रहेगा, जिसमें साल भर में जो भी उत्कृष्ट कार्य करते हैं अग्निशमन कर्मी, उनको हमारे अतिथियों और उच्च अधिकारियों के द्वारा सम्मानित किया जाएगा।
जी। राकेश जी, <clears throat> देश की आज़ादी के बाद अग्निशमन दल की स्थापना कब हुई थी?
देश की आज़ादी के बाद उन्नीस सौ साठ में इसकी स्थापना हुई थी।
जी। राकेश जी, जैसे आपने बताया कि प्रतिदिन अलग अलग कार्य अग्निशमन द्वारा किए जाएंगे, जैसे शहर बहुत बड़ा है, जैसे यहाँ कोचिंग संस्थान है, तो इनमें किस तरह आप या औद्योगिक क्षेत्र है, किस तरह आप इनको डेमो के द्वारा अग्नि से बचाने के लिए क्या आ, आ, मतलब वो देंगे आप?
जो भी कोचिंग संस्थान है या औद्योगिक इंडस्ट्री है, इकाइयाँ हैं, सभी में जहाँ अग्निशमन के उपकरण यंत्र स्थापित किए हुए हैं और हम उनसे पहले ही उनके जो भी इनकी यूनियन होती है उनके प्रतिनिधि से हम आपस में कोऑर्डिनेशन, तालमेल बिठा के समन्वय स्थापित करके इनसे बात कर लेते हैं, ताकि उनके जैसे कोचिंग संस्थान है तो बच्चों को और पूरे स्टाफ को, हॉस्पिटल है तो उस उसके पूरे संस्था के सारे डॉक्टर्स, नर्सिंग कर्मी और नीचे से गार्ड से लेके ऊपर तक का स्टाफ, कोई औद्योगिक है तो पूरे इंडस्ट्री के उनके कर्मचारी, लेबर, उनको हम ताकि इकट्ठा करके सभी को ये ज्ञान दे सकें कि आपके प्रीमाइसेस, आपके भवन परिसर में फायर के जो सिस्टम है उसको कैसे ऑपरेट करना है।
जी।
कई जगह क्या सिस्टम लगा हुआ है, पूरी वेल इक्विप्ड है, लेकिन वहाँ किसी को जानकारी नहीं है इसको चलाते कैसे हैं।
जी।
अल्टीमेटली फायर ब्रिगेड को ही जाकर वहाँ पे आग बुझानी पड़ती है। तो मेरा यही कहना है आपके चैनल के माध्यम से कि उनको जो भी सिस्टम लगा उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए और कहीं भी अग्नि दुर्घटना होती है तो उनको क्या एक्शन लेना और क्या कार्रवाई करनी है, ये हम सब उनको बारे में बताएंगे।
राकेश जी, कोटा शहर बहुत बड़ा है, यहाँ दो दो ऑयल डिपो हैं, तो जब इस तरह जो ज्वलनशील पदार्थ हैं उसमें डेमो का आपका क्या सिस्टम रहता है और किस तरह आप वहाँ के कर्मचारियों को एक प्रशिक्षण कर?
जो ये जो ये बड़े डेमो है, वो जो भारत सरकार के उपक्रम है, यहाँ पर पीरियोडिकली टाइम समय समय पर मॉक ड्रिल करवाई जाती है।
जी। जी।
वो अपने स्तर पर भी करते हैं और वो जिला प्रशासन के स्तर पर भी मॉक ड्रिल आयोजित की जाती है, जिसमें अग्निशमन, फायर और एम्बुलेंस और संबंधित तहसीलदार, एस एच ओ को कॉल किया जाता है। अचानक भी मॉक ड्रिल की जाती है जिस जिसका हमें भी ध्यान नहीं होता, उसमें टाइम नोट किया जाता है कि कौन फायर ब्रिगेड कितने समय में आई, एम्बुलेंस कितने समय में आई, तहसीलदार जी कितने समय में, एस एच ओ। तो वो क्या है कि अचानक सडनली जो है उच्च अधिकारी, जिला प्रशासन हो या एस पी साहब हो, चेक करते ही हैं।
जी।
उसके अलावा हमारे और उनके डेमो, उनके डिपो के स्तर पर भी हम भी एक आयोजित करते हैं, क्योंकि वो बहुत ज्वलनशील है, तो हम वहाँ पर मैकेनिकल फॉर्म का और वाटर फायर का ज़्यादा डेमो करते हैं।
जी। राकेश जी, आसपास काफ़ी ग्रामीण क्षेत्र है, गर्मी में भीषण अग्नि की घटनाएं होती है, तो जो ये तो शहरी क्षेत्र का मामला है, ग्रामीण क्षेत्रों में भी आप किस तरह ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को अग्नि बुझाने के लिए किस तरह का वो डेमो प्रदान करते हैं?
जो ग्रामीण आग होती है, गांव की आग होती है, वो काफ़ी टिपिकल होती है। जैसे फसल में आग लगती है तो पंद्रह मार्च के बाद ये अग्नि दुर्घटना होने लग जाती है, जब फसल कटती है उसके पहले, जैसे ही गर्मी का टेम्परेचर आता है।
जी। जी।
पहले इतनी गाड़ियाँ नहीं थी, कोटा से ही सारी ग्रामीण क्षेत्र में गाड़ियाँ जाती थी। अब हर जिला मुख्यालय पे और हर छोटे ग्राम गाँव में, नगर पालिका में भी सब जगह फायर ब्रिगेड है। फिर भी हम वहाँ पर क्या है कि अगर जब तक गाड़ी नहीं पहुँचती है तो ट्यूबवेल से, ट्रैक्टर से है। उसके अलावा जैसे कि जिस हवा के डायरेक्शन में जिधर ग्रामीण क्षेत्र में फैल रही है, रिहायशी बस्ती तक जा रही है या गांव की तरफ जा रही है, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं कि उनको हम यही जानकारी देते हैं कि फायर ब्रिगेड आने से पहले आप उसको पूरा गीला कर दें, लाइन काट दें। उसको लाइन काटना बोलते हैं, ताकि वो अगर पानी अगर पूरे उसमें एरिया में अगर टैंकर टैंकर भी ढोल देगा या ट्यूबवेल से या जहाँ भी उनके सोर्स है, तो वो उसको क्रॉस नहीं कर पाएगी जिस डायरेक्शन में बढ़ रही है। तो गांव की तरफ हम उसको लाइन काटना बोलते हैं। हम जाते हैं उनको यही करते हैं। उसके अलावा रेत से बुझाना और जो भी लापरवाही, नेग्लिजेंसी जिससे आग लग सकती है उसके लिए मना करते हैं। जैसे फसलों को जो वो स्टैक जमाते हैं, नौले हैं, उसको में गैप रखे, क्योंकि वो स्वतः दहन से उसमें आग लग जाती है।
जी।
कांच की बोतल और ये नहीं रखें, बीड़ी सिगरेट का जला टुकड़ा या कोई भी लेबर ना फेंके, वो हम ग्रामीण क्षेत्र में जा जाकर जानकारी देते हैं।
राकेश जी, ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्रों में जो अग्निशमन की घटनाएं होती है, जैसे बिजली के तार वहाँ से गुजर रहे हों तो आ, तो उसमें किस तरह फिर आप लोगों का सहयोग रहता है?
हाई टेंशन लाइन, सबसे पहले तो कहीं भी अगर हाई टेंशन लाइन में स्पार्क हो जाए या ट्रांसफार्मर में हो जाए या कोई उसमें होता है तो सबसे पहले तो लाइट डिस्कनेक्ट होना चाहिए। अगर कोई भी जिंदा तारों पर पानी डालेंगे तो वो करंट फैलने का डर रहता है अपने उसमें, उसके आदमी की रिस्क है।
जी
सबसे पहले तो लाइट को उसको डिस्कनेक्ट करना पड़ता है। और ज़्यादातर जो आग लगती है वो शॉर्ट सर्किट के कारण ही होती है।
जी।
लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में जो भी उनको भी हम जाके यही इलेक्ट्रिकल फायर के बारे में जानकारी देते हैं।
राकेश जी, जो आ, आप बीस तारीख तक जो सुरक्षा सप्ताह मना रहे हैं, उसमें जब अंतिम दिन किस तरह आप अपने जो कर्मचारी उनको सम्मानित करते हैं, क्या आपका प्रोसीजर होता है इसमें?
देखिए, हम साल भर जिन जिन कर्मचारियों ने उत्कृष्ट काम किया है, जो मेजर अग्निकांड हुए हैं, मेजर फायर कॉल हुए हैं, उसमें जिन्होंने अपना योगदान दिया है पूरा, और जो भी ऑफिसर है या फायरमैन है या ड्राइवर है या कॉन्ट्रैक्ट के भी अगर मेरे पास कर्मचारी हैं, गोताखोर भी हैं, वो भी फायर फाइटिंग भी करते हैं, डाइविंग का काम भी करते हैं आपदा प्रबंधन में।
जी जी
जो ड्राइवर है उन्होंने तो अगर हमारा कोई फोर्थ क्लास भी है, सफाई कर्मचारी है, उसने भी अगर अच्छा काम किया है, अग्नि दुर्घटना में हमें सहयोग किया है, तो हम उसको भी प्रोत्साहन के लिए उसको भी सम्मानित करते हैं। तो ऐसे हम साल भर में कुछ कर्मचारियों को करते हैं ताकि एक प्रतिस्पर्धा है आपस में, ताकि वो और अच्छा कार्य कर सके। तो श्रीमान आयुक्त महोदय और उच्च अधिकारियों के द्वारा उनको सम्मानित करवाते हैं।
जी
और यह आयोजन अग्निशमन केंद्र मुख्यालय पे होता है, श्रीनाथपुरम पे।
जी जी
और उसके बाद सभी को रिफ्रेशमेंट देके कार्यक्रम का समापन करते हैं।
राकेश जी, जो राष्ट्रीय सुरक्षा सप्ताह चल रहा है, इसमें जो कोटा शहर और ग्रामीण क्षेत्र की जनता को आप क्या संदेश देना चाहेंगे कि अग्नि से बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए?
मैं आपके चैनल के माध्यम से यही निवेदन करना चाहता हूँ और यही जानकारी देना चाहता हूँ कि हम कोशिश करेंगे ग्रामीण क्षेत्र में, शहर में, जहाँ जहाँ भी जान माल की हानि हो सकती है अग्नि से, वहाँ जाकर जा, लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशन दें, जागरूकता चलाएं। पर आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि आप कोई भी हमारा जो अग्निशमन का जो दूरभाष नंबर है एक सौ एक है, अगर कोई अग्नि दुर्घटना होती है तो एक सौ एक पे, हंड्रेड नंबर पे, एक सौ आठ पे या संबंधित थाने में दूरभाष में सूचना दें। और पानी की पर्याप्त व्यवस्था रखें जहाँ पे भी आपको ज्वलनशील आपको लगता है कि अग्नि दुर्घटना हो रही है। और अग्नि का सुरक्षा के बारे में इसको पूरा अग्निशमन उपकरणों के बारे में जानकारी रखें। कहीं इलेक्ट्रिकल फायर हो जाती है तो उसका डिस्कनेक्ट करने के बाद वो एक क्लास फायर हो जाती है, उसमें आप पानी भी मार सकते हैं। अगर जिंदा तार है उस पर लाइट पे पानी नहीं मारें और उपकरणों के बारे में आप जानकारी रखें।
ये थे हमारे साथ chief fire officer Rakesh ji Vyas. अग्निशमन सुरक्षा सप्ताह के बारे में इन्होंने जानकारी दी और किस तरह आग से बचा जा सके ये बखूबी आपको बताया। आप हमारे स्टूडियो में पधारे।
Thank you.